नमस्कार, आप देख रहे हैं द क्राइम एक्सप्रेस, मैं हूं आपके साथ सत्यम सिंघानिया। दोस्तों, ऐसे कहा जाए तो चंपारण को स्वतंत्र इकाई कर दिया था, लेकिन चंपारण का डिवाइडेशन जो है, अलगाव जिसे कहा जाता है, वो 1971 में हुआ, जिसमें पूर्वी और पश्चिमी चंपारण बनाया गया, क्योंकि पहले एक ही जिला हुआ करता था चंपारण। और 1971 में इसे दो भागों में बांट दिया गया, पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण। तो दोस्तों, आज मैं जहां हूं, मैं इस चीज़ के बारे में आपको बताना चाहता हूं कि आज मैं पश्चिमी चंपारण ज़िले के उदयपुर जंगल में उपस्थित हूं। यहां के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो जंगल जो है, इस जंगल का जो स्थापना है 1978 में हुआ था। चंपारण के डिवाइडेशन के बाद इस जंगल का स्थापना हुआ 1978 में। ये बहुत बड़ा जंगल हुआ करता था, जो कि आज भी बहुत बड़ा है। ये पक्षियों के लिए बहुत ज़्यादा फेमस जंगल है, जो प्रवास प्रवास स्थल है पक्षियों का। यहाँ पे अनेकों प्रकार के जानवर भी आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन पक्षियों के लिए जंगल बहुत ज़्यादा फेमस है। तो दोस्तों, इस जंगल की खूबसूरती बहुत ज़्यादा है और हम आपको ये भी बताएंगे कि इस जंगल के पास में एक मन है जिसको सरिया मन बोला जाता है। उस मन के किनारे जामुन का पेड़ लगा रहता है, लगा हुआ है, जिसके कारण उसका फल जो है पानी में गिरने के कारण वो पानी पाचक का काम करता है, बहुत ही वो पानी सुपाच्य हो जाता है। और हम आपको इस जंगल का कुछ स्वरूप दिखाना चाहते हैं, तो आप देखिए सामने में जो आप देख रहे हैं जंगल तो ऐसे अपने आप में ही एक, जिसको राजा आप बोल सकते हैं कि एक शांत माहौल। और इस जंगल के अंदर नर्सरी भी है, जिसको वहाँ से प्लांटेशन करके जो पुराने पौधे हैं जहाँ पे सूख जाते हैं, टूट जाते हैं, आंधी में गिर जाते हैं, उस जगह को फिर से सुरक्षित कर कर वहाँ पे प्लांटेशन किया जाता है। और दोस्तों, हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि अभी हम जहाँ पे खड़ा हैं ये जंगल का ओवरव्यू है, जहाँ पे इसको टावर बोला जाता है। जंगल का एक टावर है, उदयपुर जंगल का एक टावर बोला जाता है। बहुत ही ये स्थल फेमस है, जहाँ पे सभी लोग आते हैं, इस पे चढ़कर जंगल का नज़ारा लेते हैं, अपने आप की को बहुत ही खुशनसीब महसूस करते हैं, शांत महसूस करते हैं। आज भी मैं उसी स्थान पे हूँ। दोस्तों, ये जंगल का बहुत बड़ा इतिहास भी है, क्योंकि आज़ादी में भी शायद इस जंगल का भी बहुत बड़ा सहयोग होगा। उसके बाद से बहुत सारे दिखते झेले जंगल, लेकिन अंततः चंपारण आज़ाद हुआ। दोस्तों, मैं आपको अगले वीडियो में बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, इस जंगल का एक सैर कराऊंगा आपको। तो आइए, यहाँ पे कुछ लोग आए हुए हैं घूमने के लिए, हम लोग उनसे कुछ बात करते हैं कि क्या उनका क्या ओपिनियन है। क्या नाम है भाई साहब आपका? आइए इधर।
क्या क्या नाम है आपका?
रवि गुप्ता नाम है मेरा।
कहाँ आए हुए हैं?
आए जंगल घूमने।
कहाँ कहाँ घूमे हैं इस जंगल में?
जंगल में पूरा मतलब पूरा एरिया घूमे हुए हैं। ये जंगल बहुत अच्छा है। पुराना जंगल है।
शांति मिल रहा है जंगल में?
मिल रहा है।
पूरा देखिए भाई साहब इतना खुश है इस जंगल में घूमकर कि अपने आप को वो उतना बोल नहीं पा रहे हैं, हंसी में एकदम मस्त है। ये अच्छी बात है कि इंसान को खुश रहना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों, हम आपको अगले वीडियो में इस जंगल का सैर कराएंगे। इसी के साथ आप बने रहें हमारे साथ, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाना दबाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि जब आप बेल आइकन दबाएंगे तो आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिलते रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।